आज आल इंडिया सिंक्त किसान मोर्चा ने लगबग दो मिन्ने पहले दिल्ली के अंदर इकठा हो करके एक आवान किया था कि 16 फरवरी 2024 को सारे देश में गरामिन बार्जबंद किया जाएगा इसके तैत सारे देश का किसान और मजदूर इकठा हो करके किसी भी परकार की बजार से खरीद भरोक नहीं करेगा दूद सबजी फड़ वगएरा ना बेचेगा ना खरीद देगा ना कई रिष्टेदारी में जाएगा और तमाम देश के सटेट आईवे और नैसनल आईवे को जाम करने का काम करेंगे उसके साथ साथ 13 फरवरी को जो हमारी पंजाब की किसानों की जत्ते बंदियां MSP को लेकर के लखेंपूर के पीडित किसानों सहीत किसानों को नए दिलवाने के लिए और पूरन करद माफी के लिए लेबर कोर्ड को खारिद करवाने के लिए और बुमी अदिकार्ण नियम 2013 जो किसान हितनी था उसको दोबारा लागू करवाने के लिए बिजली अधिनियम को खारिज करवाने के लिए दिल्ली की तरफ कूच किया था 13 फरवरी 2024 को उनको संभू बाडर अंबाला से पिछे पंजाब रियाना के बाडर के उपर अरियाना पुलिस के दोवारा सरकार के इसारे पर रोका गया और इसी परकार खनोरी बाडर के उपर नर्वाना से आगे खनोरी बाडर के उपर हमारे किसान बाडर के उपर बास्टिक की गोलियां ड्रोन से उनके उपर दागी गई कैमिकल यूक्त पानी की बहुत सारे मारी गई हमारे एकजार से ज़्यादा किसानों को लाठियों से गोड़ियों से गाहिल किया गा जिसमें 20 से ज़्यादा किसान जिंद्गी और मोत के बीज अस्पतानों के अंदर जूज रहे हैं हम इस से तानाशाई को कताई बरदास्त निकरेंगे सरकार की 13-14 फरवरी की जो अर्यादा पंजाब के बाडर के उपर काहरता पूर्ण किसानों के उपर गलत वारदात की गई उसके विरोध में और आल इंडिया सयूंक्त किसान वोर्चा के आवान पर जो संपूर्ण के पांचू टॉलों के उपर तमाम अर्याणा का किसान मजदूर प्रेड यूनिने सभी करमचारी संठन और अन्य सभी सामाजिक संस्ताइं साथ लग करके हमने पूर्ण बंद को समर्थन किया है आज हमारे इलाके से गामों से लोग लगबग पतीस गाउं से यहां पर हुए हैं कल हमारी सिसाय के अंदर बहुत बड़ी किसानों की महापंचाहत हुई उसके लिए कमेटियां बना करके गाउं के अंदर निकली हुई है और 18 तारिक को खेड़ी चोक्ता के अंदर बड़ी तादाद में किसान भाई ट्रैक्टर ट्रालिया लेकर करके इकठे के और वहीं पर मोके और निर्णे लिया जाएगा हम खनोरी कूच करेंगे हम संभू बार्डर कूच करेंगे या हम दिल्ली के लिए कूच करेंगे सरकार की जो आज परजेंट के अंदर नैशनल आईवे के उपर किले गार्ड करके और इतना जबरज़स इस वरकार दूसरे देश के साथ लड़ाई होती है अपने देश की सुरक्षा के लिए बार्डर पनाए जाते हैं और मुर्टे खोदे जाते हैं इस वरकार का माहोल किसानों के साथ सुबे की और देश की सरकार ने कर रख्या है ये बड़ा चिंता चिंतनिय विशे है ये तानाशाई की तरफ ले जाता है यही सारा सरकार का और किसान मजदूर का गड़ा गोटने के लिए इन्होंने कसम खा रख्या है इनका मुख्य मक्सद है बुमियादी गरने नियम के साथ छेड़ चाड़ करना बीजड़ियादी नियम लागू करना और बुमियादी गरने 2013 को खारिज करना और चार लेबर कोड नए लेना ये दरसाता देश के किसान और मजदूर को अडानी अमानी पुंजी पतियों के रह उपर तोड मरोड करके RSS के आजादी के लगाई के टैम अंग्रेजों का साथ देने वाले लोगों को देश बगत साबित करने के लिए सविधान के अंदर भी बहुत बड़े पहमाने पर तब्दिली की गई है हम इन काहरता पूर्ण देश की जनता के खिलाब जो नीने हैं इनको कतई बरदास निकरेंगे देश के सविधान को बताने के लिए देश का किसान और मजदूर देश का आवाम अपनी जान की बादी लगा देगा देश का किसान और मजदूर देट शो करोड देश की जनता का पेट बरने का काम करता है हम किसे बाप किसी की बाप की बपो किसान दिल्ली के बाडरों को हम सील करेंगे हमारी सारी जो मंगे हैं आल इंडिया सेंट किसान मोच्चा की जो मैंने अभी अभी आपके सामने गिनवाई सबी को हूब हूब लागू करवा के हम घर वापिस आएंगे घर ऐसा नहीं होता अभी 2024 के अंदर इस ताना श्याई परदा तंतर का गड़ा गोटने वारी EVM के उपर और लूट खसोट मचा करके परदा तंतर को खतम करके गलत तरीके से इटलर श्याई तरीके से देश की सत्ता के उपर कबजा क करने की जो प्लान है उसको हम कावियाब नहीं होने देंगे इसके लिए देश के किसान और मजदूर देश का कमेरा वरग ने कितनी बड़ी कुर्बानी हमने क्यों न करनी पड़े आज मैय टॉल को तीन बज़ां तक हमने पूल रूप से हील कर रख्या है टॉल फरी किये ग को पंजे हम नहीं टिकने देंगे जो कि किसानों के उपर है इतने खतरनाक तरिके से हमारे 1000 से ज़्यादा किसान भाईयों को संबू के अंदर और खनोरी के अंदर काहल कर दिया गया और कैमिकल यूक्त पाणी से पाणी की बहुत सारे मारी गई जिस किसान मजदूर के आख के उपर बैन यह सविदान के खिलाप है यह कानून के खिलाप है यह देश की आम जनता के अधिकारों का हननन इसको परदास नी करेंगे निकट मविश्य के अंदर देश के किसान मजदूर देश की तमाम ट्रेड यूनिन ने देश का तमाम कमेरा वरग इकठा हो करके इन गुंडे ताना शही बीजेपी और आरेसेस के जो हुकमराने बने हुए हैं सडकों के उपर दोड़ा-दोड़ा करके पीटेंगे रोधाना किसान पीटने के लिए नहीं पैदा हुए अपनी मान पैदा किसान सबा वह राज्याय उपरण अखिल भारतिय किसान उनियन के जाएज से पुलिस वाड़े जैसे आतोंगवादी है अशा कर रहे हैं मारे सातियों के सात और एक हमारा किसान साथ ही था अक्षेनर्वाड वाड़े जिसके उपर गंबीर दा रहा है 307 जैसे मुघद में लगाकर उनकी गाटी तोड़ दी गई और कल अमने सिसा में बहुत बड़ी पंचायत करी थी पंचायत में फैसला लिया गया है जो आसपास के जितने भी गाम है लग पूरा रियाना की कोल है यह तीन बजे लग सभी तोल फरी रहेंगे तो क्या आज भी कुछे किसान जो है वह बोर्डर की तरफ जा रहे हैं या भी रखारा वह जाएंगे यह आसपास के गाउं जाइसे कमेटि वंड्री गाउं गाउं परचार कर रही है तो यह जितने आसपास के गाउं सभी किसान पहुंचेंगे क्या आज आपने भारत बंद को भी समर्थन दिया है कि